महिवा मंडी में नौरात्री पर फलो के दामों में बढ़ोत्री हुई है जिसके संबन्द में फल विक्रेता एसोईसेशन के महामंट्री विजय सूनकर ने बताए कि मंडी में सेप 30 रुपए से 55 रुपए किलो अनार 45 से 70 रुपए किलो तक विक रहा है उन्होंने केले के दामों को बताते हुए कहा कि केला 7 रुपए से 8 रुपए किलो और संत्रा 35 रुपए किलो तक विक रहा है उन्होंने कहा कि लागडाउन का लोगों पर गहरा असर पड़ा है आवक तो भरपूर है लेकिन विक्री बहुत कम है उन्होंने बताए कि महरास और आंडर प्रदेश में बारिस जादा हो रही है जिससे दाम कुछ बढ़े हुए है इस संबन में गुरेपुनियों से बात करते हुए फल विक्रेता अनुकुमार सोन का निजाम उद्दीन एवं फल विक्रेता इन एस्वेसेसन के महामंत्री विजय सोन करने कहा अनुकुमार सोन कार से लिए 20 उर्पय से लेके 55 लुपे बढ़ियां से 40 से लेके 55 लुपे बढ़ियां से 40 से लेके 55 लुपे भाड़ा बढ़ गया है फसल कमजोर है निजाम उद्दीन पढ़िया अभी तो संत्रा चालू हुआ है तो संत्रा वही 35 लुपे किलो भिक्रा है अनार समझे की 30 लुपे से लगा के 70 लुपे 80 लुपे किलो तक भिक्रा है इसे रख हो गया है इसका आसर कुछ नहीं है वह असल बद क्या है कि बारीश जादा हो रही है महराष्ट में अंदर परदेश में इस वह एक से थोड़ा माल कम निकल नहीं पा रहा है, इस वज़े से डेट फ्रोगा टाइट हो गया है बिक्री अभी बहुत स्लो बिक्री है और मतलब ज्यादा रिस्पॉंस नहीं मिल पा रहा है, अच्छे तरीक से महामंत्री विजय कुमार सोनकर गोरपूर फूर्ट एसोसियेशन मंडी में फलो का आवक जो है भरपूर है और मैं इसके पहले भी स्टेट्मेंट दे चुका हूँ कि आवक इतना है कि हमारा माल भी बिक्री में परसानी हो रही है इसमें सेव की पोजिशन जो क्वालिटी की हिसाब से 30 से ले करके 50-55 रुपेते की पोजिशन है अब क्वालिटी जैसा है उस तरीकी से रेट है लेकिन रिटेल में क्या रेट है उससे हम तो नहीं बतला सकते हैं अनार आपका समली जी की 45 से ले करके 70 रुपे 75 रुपेते केले की रेट आज थोड़ा सा टाइट हुआ है ने तो समली ये केला तो तीन दोच पहले पांच-छे रुपया भी का है आज हमारे कहले साथ आट रुपे की पोजिशन है तो रेट भागे नहीं है रेट भागा कहा है तो आज जितना मैं सबजी से भी सस्ता हमारा अफल भी करा है कहां से रुपया मैंने कहां रिटेल से हमसे कोई मतलब नहीं है हमको तो होलसेल से आप मतलब दिये की है न आप देख रहा है पूरी मंडी आप देख लिए क्या पोजिशन है कि परचेजर कहा है मंडी के अंदर राइवल तो हमारे पास है साथ पहले ये लागडाउन के पर बिवस्था देखता है उसके बाद तब यह तो प्लस चीजे है जब उसके पैसा एक्ष्टा हो तब निसके बारे में सोचेगा में कारण ही है कि जो लागडाउन से जो बिवस्थाएं गडबडाई है आर्थिक इस्तित सबकी डमाडोल हो चुकी है इसलिए हमारे मार्क पेट को बहुत भारी नुकसान ठाना पड़ रहा है